CSC OLYMPIAD ने ग्रामीण क्षेत्र के छात्र छात्राओं के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रदान किया है जिसके माध्यम से बच्चे अपने ज्ञान को, कसौटी को तराशने के साथ साथ वो इस नेशनल लेवल के ओलंपियाड में भाग लेकर अपनी प्रतिभागिता को भी प्रदर्शित करने का उन्हें मौका मिल रहा है। आज हम ज्ञानपुरा के पास स्थित बासड़ी नाम का जो स्थान है वहाँ विजय लक्ष्मी जी के सीएससी सेंटर पर आए हुए हैं और यहाँ हमने देखा कि गांव के बच्चे किस प्रकार ओलंपियाड में भाग लेकर और सीएससी के डीजी पे, सीएससी के जो डिजिटल जो सेटअप किए गए हैं गांव में, जो बच्चे गांव में रहकर अपनी तैयारी करना चाहें ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से, उनके लिए यह उपयोगी साबित हो रहा है। साथ में मैं बताना चाहूँगा कि सीएससी ने ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों को इस प्रकार का अवसर दिया है कि वो नेशनल लेवल के कंपटीशन में भाग लेकर और अपने ज्ञान को वो परख सकते हैं कि किस लेवल का उनका नॉलेज है। साथ में बच्चों को ये मॉक टेस्ट देकर भी काफ़ी बच्चे उत्साहित रहे। हम ऐसे ही बच्चे से आपको रूबरू करा रहे हैं आज और उनकी जुबानी आपसे साझा करेंगे हमारे Gaon Vani Studio के माध्यम से कि किस प्रकार CSC OLYMPIAD उनके लिए उपयोगी है।
मेरा नाम अरविंद सिंह शेखावत है। मैं राजस्थान राज्य के अलवर ज़िले के बांसुर ब्लॉक के ग्राम पंचायत ज्ञानपुरा के बांसड़ी से रहने वाला हूँ। मेरे पिताजी का नाम शंकर सिंह शेखावत, मेरे माताजी का नाम श्रीमती विजय लक्ष्मी कंवर। मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ता हूँ। लॉकडाउन की वजह से मेरी पढ़ाई सुचारू रूप से नहीं चल पा रही थी और उसके बाद सीएससी द्वारा मेरी मम्मी जी को डीजी पे सखी बनाया गया। उसके द्वारा हमारे घर पे पांच कंप्यूटर का लैब सेटअप किया गया। वो अब मेरे लिए बहुत मददगार साबित हो रहा है। लॉकडाउन में ना पढ़ाई हो रही, CSC OLYMPIAD एक एग्ज़ाम है नेशनल लेवल का, उसमें मुझे भाग लेने का मौका मिला। उसमें मैं मेरी तैयारी कर रहा हूँ। साथ ही साथ मुझे मेरे सब्जेक्ट जैसे बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, उनमें भी पढ़ाई करने का अच्छा मौका मिल रहा है। साथ ही साथ मुझे अपनी खुद की प्रतिभा को भी पहचानने का मौका मिला और मैं नेशनल लेवल की परीक्षा में बैठने का मुझे मौका मिला। ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। और जो ये पांच लैब ये सेटअप किए गए हमारे घर पे, ये मेरे लिए बहुत मददगार हैं। इसमें जैसे मैं नीट की भी तैयारी कर रहा हूँ, आगे मेरे ऑनलाइन पढ़ाई भी इन्हीं के द्वारा करता हूँ। गांव के बच्चे भी यहाँ पे आके पढ़ाई करते हैं। और जो ये CSC OLYMPIAD है, इसमें मुझे मेरे सब्जेक्ट रिलेटेड भी बहुत से कंटेंट मिलते हैं और इसके बारे में अपने फ्रेंड्स को भी बताता हूँ। और ये मेरे लिए और गांव के बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो रहा है। इसके लिए मैं सीएससी और सीएससी टीम को धन्यवाद देता हूँ।